हाई गाईज, वेलकम तू माई यूट्यूब चैनल, हमने लास्ट वीडियो में रिज रिग्रेशन बढ़ा था और हम नहीं देखा था कि कैसे वो ओवर्फिटिंग से आपको बचा सकता है आज की वीडियो में हम लोग क्या करेंगे कि रिज रिग्रेशन के पीछे का जो इग्जाक्ट मैट्स है वो हम देखेंगे और फिर हम लोग स्क्रैट से रिज रिग्रेशन का कोड लिखेंगे ठीक है So, जैसा कि आप जानते हो, मतलब scikit-learn में ridge बोलके class है हम उस class को replicate करेंगे by building our own class So, let's start the video So, just to give you some context हम लोगों ने last class में discuss किया last video में कि आपका जो machine learning model आप बनाते हो using linear regression अगर आप दो variables के लिए बना रहे हो तो आपको उसके लिए दो coefficients निकालने होते हैं मतलब एक coefficient और एक intercept निकालना होते है और overfitting तब हो सकता है जब आपका ये coefficient का value बहुत high हो अगर ये coefficient का value, मतलब slope का value बहुत high है इसका मतलब y will depend highly on x So, this can lead to overfitting मतलब अगर आपका slope बहुत जादा है तो this can lead to overfitting और अगर आपका slope बहुत कम है this can lead to underfitting तो solution क्या था? solution ये था कि आप loss basically exactly क्या होते है थोड़ी तर के बाद आपको समझाओंगा but the idea is कि आप इस m का value as in its coefficient का value reduce करना चाहते हो और इसको सही जगा पे ले के आना चाहते हो ऐसा करने से इस model का bias बढ़ जाता है bias मतलब training data पे जो result है वो थोड़ा सा खराब हो जाता है but in turn variance जो है वो घट जाता है bias variance trade-off में जो होता है आप bias को बढ़ा होगे तो variance घट जाएगा so now let's see कि exactly हम कैसे इस slope की value को decrease कर सकते है so होता क्या है कि आप linear regression जब perform करते हो उस time पे जो cost function होता है इसके बारे में हमने बहुत पढ़ाई की है cost function यह होता है this is the cost function आप इस cost function में एक term add कर देते हो ठीक है और generally वो term क्या होता है अगर आप 2D linear regression कर रहे हो तो वो term होता है lambda times m square ठीक है m क्या है m is the slope so अब rather than minimizing this thing you have to minimize this entire thing और यह term के add होने के वज़े से क्या हो रहा है कि आपका जो overall slope निकल के आएगा जो overall m निकल के आएगा जिसके लिए यह value minimum होगा that will be lesser than जब सिर्फ यह term होता आपके loss function में ठीक है so now what I will do is I will show you a derivation कि सच में यह term add करने से m का value आप reduce कर पा रहे हो ठीक है देखते हैं वो कैसे होता है so guys आगे का derivation देखने के लिए आपको एक बस simple linear regression का video देखना पड़ेगा जो मैंने कुछ दिन पहले shoot किया था उसका link मैं description में डाल दूँगा same to same वही derivation होगा बस उस derivation में यह term add हो जाएगा ठीक है so if you remember हमारा loss function को आप ऐसे लिख सकते हो i is equal to 1 से n yi minus m xi minus b का whole square plus lambda m square अब आपको क्या करना पड़ेगा आपको इसको दो terms के respect में differentiate करना पड़ेगा मतलब आपको del l by del b करना पड़ेगा और del l by del m करना पड़ेगा और दोनों को equal to 0 करोगे और इससे आपको b का value मिलेगा और इससे आपको m का value मिलेगा यह exact चीज़ हम पहले कर चुके है in fact जो यह वाला flow है जहाँ पे आप b के साथ differentiate करते हो इसमें कोई change नहीं है जो आपने simple linear regression में पड़ा था और जो आप यहाँ पढ़ रहो इन दोनों में कोई भी difference नहीं है जो भी difference है वो m के terms में है तो मैं क्या कर रहा हूँ? मैं assume कर ले रहा हूँ कि आपने वो video देख रखा है और मैं यहाँ पे दोबारा से derivation नहीं कर रहा मैं आपको directly बता देता हूँ कि जब आप यह derivation करके b का value calculate करोगे तो b का value आता है y bar minus m x bar यहाँ पे y bar क्या है? y data का mean और x bar क्या है? x data का mean ठीक है? और m क्या है? m is your slope अब हम लोग यह वाला flow देखेंगे जहाँ पे main difference आएगा ठीक है? so let's do that so I'll come down और हम लोग हमारे loss function में हमारा जो loss function है इसमें I will make a change and the change would be this कि मैं यहाँ पे y i minus m x i minus b के बदले यह चीज़ को fill कर दूँगा so this will be y bar minus m x bar का whole square plus lambda m square और अब मैं क्या करूँगा? differentiate करूँगा with respect to m ठीक है? तो सबसे पहले क्या होगा? I guess आपको इतना पता है पहले आप इस term को differentiate करोगे फिर आप इस term को differentiate करोगे तो आपको मिलेगा 2 times sigma i is equal to 1 to n y i minus m x i minus y bar minus m x bar का whole square I'm sorry whole square नहीं आएगा differentiate हो चुक है और फिर आप हर term को individually differentiate करोगे with respect to m तो आपके पास आएगा ये वाला term 0 हो जाएगा ये वाले term के बदले आएगा minus x i ये वाला term 0 हो जाएगा ये वाले term के बदले आएगा minus x ओके ये plus हो जाता है my bad यहाँ पे plus होना चाहिए था क्योंकि जब ये minus multiply होगा इस minus से तो it would be plus ठीक है, so my bad, so this would be plus x bar plus, इसका जब आप differentiation करोगे with respect to m, तो it will give you 2 lambda m, ठीक है, और इसको आपको equal to 0 set करना है, ठीक है, यहां तक आईगा है सापको, समझ में आ रहे हैं, so we can rewrite this entire thing as, हम लोग क्या कर सकते हैं, यहां से minus 1 common निकाल सकते हैं, तो this would become minus 2, sigma i is equal to 1 से n, yi minus y bar minus m xi, और plus m x bar, ठीक है, और यहां पर आ जाएगा, xi minus x bar, ठीक हमने यहां से minus 1 common निकाल लिया, plus 2 lambda m equal to 0, अब हम इसको rewrite कर सकते हैं, by writing this, lambda m, यह positive है, यहां पर आ गया, यह 2 हट गया, यह 2 भी हट गया, minus sigma i is equal to 1 से n, yi minus y bar minus m times xi minus x bar, ठीक है, और इसको multiply कर रहे है, xi minus x bar से, and this is equal to 0, ठीक है, so we are almost getting there, now what we will do is, कि we will expand these terms, so lambda m minus sigma i is equal to 1 से n, यह वाला term दोनों से multiply होगा, तो it would become yi minus y bar multiplied by xi minus x bar minus m times xi minus x bar का square equal to 0, ठीक है, अब मैं यह minus से दोनों से multiply कर रहा हूँ, तो this will become lambda m minus yi minus y bar xi minus x bar plus sigma i is equal to 1 से n, m times xi minus x bar का whole square equal to 0, अब you can see, कि हमारे पास 3 में से 2 terms में m है, so यह जो term है, इसमें और इसमें m है, तो इनको मैं साथ में ले आता हूँ, और इसको इस साइड लेके जाता हूँ, तो this would become lambda m plus m sigma i is equal to 1 से n, xi minus x bar का whole square equal to sigma yi minus y bar xi minus x bar, अब यहां से हमने m common निकाल लिया, तो this would become sigma i is equal to 1 से n, yi minus y bar xi minus x bar divided by sigma i is equal to 1 से n, xi minus x bar का whole square plus lambda, so अगर guys, this is it, मतलब यही हमें derive करना था हमने derive कर लिया, m का value आप ऐसे निकालते हो, this is the m का value, अगर आप इसको compare करो with normal linear regression, normal linear regression में भी almost same answer आया था, बस एक difference था, कि नीचे वो lambda नहीं था, let me show you, यह पूरा interpretation क्या बोल रहा है, यह answer आया था जब हमने simple linear regression किया था, यह, यह कोई lambda का term नहीं था, ठीक है, बस यही difference है, this is original linear regression और उपर वाला is ridge regression, ठीक है, ridge regression में क्या होता है, जब आप m calculate करते हो, तो नीचे आप lambda से divide करते हो, मतलब जो भी चीज है denominator में, उसमें आप lambda add कर देते हो, अब lambda क्या है, lambda is a hyper parameter, जिसको आप alpha बोलते हो, उसी को आप alpha बोलते हो, तो अब जितना बड़ा आप alpha रखोगे, अब सबसे पहले सोचो, अगर आपका lambda का value अगर 0 है, तो यह और यह दोनों same चीज है, मतलब lambda is equal to 0 के लिए, आप linear regression ही perform करोगे, lambda का value अगर आप 10 करोगे, तो m का value थोड़ा सा decrease करेगा, क्योंकि आपने denominator को बढ़ाया, similarly अगर आप 100 करोगे, तो और जादा बढ़ जाएगा, ठीक है, तो कुछ भी अगर आप positive रख रहे हो, lambda में, तो m में थोड़ा सा change आएगा, अगर आप उसको 0 कर दोगे, तो कोई change नहीं आएगा, और अगर m में change हो रहा है, तो फिर automatically b में भी change होगा, क्योंकि b कैसे calculate होता है, y bar minus m x bar, and that's it, that is why regularization works, that is how ridge regression works, add the end, उपर, जब हमने lambda m square add किया, हमारे loss function में, उससे बस यही फायदा हुआ, कि end में जो आपका m calculate करने का formula था, वहाँ पे denominator में एक term add हो गया, और वो term था lambda, आपका hyper parameter, so जितना ज़ादा आप lambda रखोगे, m उतना ही घटेगा, ठीक है, और that's it, इसी तरीके से ridge regression काम करता है, in 1D, मतब 2D, ठीक है, अब मैं क्या करूँगा, ये code आपको लिखके दिखाऊँगा, और फिर आपको actually मैं दिखाई देगा, कि हाँ सच में यही चीज़ हो रही है, जिसकी वज़े से m का value घट रहा है, so guys मैंने already ये file बना रखी है, और इसमें मैंने ridge regression वाली class को import करके, code चला रखा है, so that हम जब class बनाएं, उसको हम compare कर पाएं side by side, जो results आरे हैं उनको, ठीक है, so ये data set मैं consistently use कर रहा हूँ, इस पूरे series में, it's basically हमने generate किया एक linear data, एक input column, एक output column, and this is the data set, so मैंने क्या किया पहले, मैंने पहले linear regression class को import करके, उसको train करके, coefficient और intercept value calculate किया, ठीक है, फिर मैंने ridge regression वाली class को call किया, और मैंने alpha का value 10 set किया, ठीक है, और उसके बाद मैंने model को train किया, and you can see, alpha equal to 10 के उपर, मेरा slope का value है, वो थोड़ा सा decrease हो गया, 27 set, 24 पे आ गया, and similarly थोड़ा सा impact आपके intercept पर भी पढ़ा, ठीक है, और just to show you again, मैंने alpha का value 100 भी डाल करके calculate किया, तो you can see, काफी कम हो गया, 12 पे आ गया, 24 से 12 पे आ गया, ठीक है, और just again to show you, मैंने तीनो regression lines को same plot पे plot किया, तो you can see, this is the result, मेरे actual data के उपर, जो मेरा linear regression line है, without any regularization, that is the red line, जिसका slope सबसे जादा है, अगर आप ध्यान से देखो, उसके बाद आता है, green line, जब आपके alpha का value was equal to 10, तो थोड़ा सा slope घट गया है, और जब आपने hundred times कर दिया slope, the orange line, you can see, आपका बहुत ज़ादा, आपने decrease कर दिया slope, और अब ये gradually under fitting वाली category में घुस रहा है, ठीक है, so I guess optimum होगा 1 या शाय 10, या आप results निकाल करके देख पाऊगे, R2 score calculate करने से आपको idea लग जाएगा, ठीक है, तो anyways, just to show you visually की ridge regularization कैसे काम कर रहा है, मैंने आपको ये वाला diagram बना के दिखाया, अब हम क्या करेंगे, हम हमारा खुद का एक class बनाएंगे, let's create a class, let's call it मेरा ridge, ठीक है, मेरा ridge, और यहाँ पर we will add our constructor, constructor में एक self होगा, और alpha का value हमें बताया जाएगा, अगर कुछ नहीं बताया जाएगा, तो point 1 हम assume कर लेंगे, self.alpha would be equal to alpha, ठीक है, self.m would be equal to none, self.b would be equal to none, ठीक है, then we will create our fit method, इसमें self होगा, x होगा, y होगा, और यहाँ पर आप calculate करोगे, m और b का value, और फिर आपके पास होगा predict, predict में भी आपको, यहाँ पर actually x train और y train लिख लेते हैं, ज़्यादा सही रहेगा, और यहाँ पर x test लिख लेते हैं, और इसको pass बना लेते हैं, अब देखोगा इस, आपको क्या करना है, आपको पहले इस formula को use करके, यह आप to first calculate m का value, ठीक है, so m का value निकालने के लिए मैं denominator, numerator अलग से calculate करूँगा, और denominator अलग से calculate करूँगा, so मैं यहाँ पर लिख रहाँ, numerator will be equal to, you can see, हमें क्या करना पड़ेगा, numerator को initially हम रख देते हैं, 0, और denominator को भी initially रख देते हैं, 0, फिर हमें क्या करना है, हमें loop चलाना है, और हमें यह summation find करना है, so what I will do is, कि I would calculate, I would run this loop for I in range of x train dot shape का 0, जितने rows हैं, उतनी बार यह loop चलेगा, और हर बार आप numerator में add करोगे, numerator plus यह वाला term, yi minus y bar, so you would write bracket में yi, मतलब की y train का ith value minus y train dot mean, यह calculate करोगे, और इसको आप multiply कर दो होगे, with x train का same चीज, so copy, paste, this would become x train, and this would also become x train का mean, ठीक है, और similarly, denominator calculate करते time, आपको यह चीज़ calculate करना है, तो you would write denominator plus, I would write this, और इसको multiply कर देंगे, same चीज़ से, ठीक है, बस यहाँ पे plus में यह lambda आ जाएगा, और lambda क्या है, self dot alpha, self dot alpha, ठीक है, और जब यह loop complete हो जाएगा, मैं बहार आँगा, और मैं calculate करूँगा, self dot m, and this will be equal to numerator divided by denominator and self dot b would be equal to y train dot mean minus self dot m times extreme dot mean, ठीक है, तो इसको एक bracket में ले लेते हैं, and let's also print out self dot m का क्या value है, और self dot b का क्या value है, ठीक है, so this is it, एक बार इसको run करके रेखते हैं, हमें अगर इसको run करना हो, तो हम एक reg बोल करके एक object बना रहे हैं, मेरा ridge class का alpha का value, अभी मैं point, alpha का value 10 रख लेते हैं, so that हम compare कर पाएं, उपर हमने 10 के लिए निकाला था, so 10, और अब यहाँ पे हम लिखेंगे, reg.fit and we will pass x, y, और ये तो कुछ बहुत ही अलगा रहे है, क्या हो महाना आदमियों यार मैंने एक बहुत बड़ा stupid mistake किया, हम क्या कर रहे हैं, हम denominator calculate करते time हर बार self.alpha add कर रहे हैं, obviously आप ऐसा नहीं करोगे, आप एक बार जब पूरी तरीके से calculate कर लोगे denominator, उसके बाद आप alpha add करते हो, तो बहुत बड़ा mistake यह है कि self.add loop के अंदर ना हो करके, आप यहाँ पर करोगे, जब आप denominator पूरा calculate कर लोगे, उसमें आप alpha add करते हो, my bad, it was quite stupid, run करते हैं एक बार फिर से, and you can see, यह रहा हमारा answer, 24.95-2.12, अगर हम उपर जाएं, तो यह देखो, जब alpha का value 10 था, 24.95-2.12, let's see, अगर हम 100 set करते हैं, तो result यह आ रहा है के नहीं, 12.93-1.42, so what we will do is, we'll set it to 100, और यह रहा, 12.93-1.42, So, हमने exactly same class बना दिया, जो ridge regression वाले scikit-learn के code में है, ठीक है? So, एक बार आप try करोई code खुद से लिखने का, अब हम क्या करेंगे? हम n-dimensional space के लिए, n-dimensional data के लिए, यह same काम करेंगे, और यह code को general बनाते हैं, ठीक है? So, yeah, that's it. So, now guys, हमने 1D, actually 2D data में ridge regression, scratch से अपलाई करके देख लिया, अब हम उस same concept को थोड़ा सा लेकर के चलते हैं, higher dimension में, जब हमारे पास n-dimensional data हो, ठीक है? So, माल लो, हमारे पास यह data है, x1, x2, dot dot dot, xn, और y, मतलब हमारे पास n input columns हैं, और एक output column है, मतलब हमारे पास total मिलाके, n plus one columns है, और माल लो हमारे पास total मिलाके, m rows है, हमारे पास यह data है, ठीक है? अब हमें इसके उपर ridge regression अपलाई करना है, तो कैसे अपलाई करेंगे? सो आपको अल्रडी पता है कि n dimension में भी आपका जो loss function होता है वो इसी form में होता है. 1 से लेके m तक, m is the number of rows, yi minus yi hat का whole square. अब मैंने आपको multiple linear regression वाले वीडियो में समझाया था कि आप इसको matrix के form में कैसे ला सकते हो. आप इसको matrix के form में ऐसे ला सकते हो. तो let's say, थोड़ी देर के लिए हम माल लेते हैं कि यहाँ पे जो weights हमें calculate करने हैं, जो coefficients हमें calculate करने हैं, वो होंगे w1, w2, dot, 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 wn. For every input column, you will calculate one coefficient, w बुला रहे हैं हम उसको, और एक w0 होगा, intercept term. So total मिला कि मुझे इस problem को solve करने के लिए n plus 1 coefficients का value निकालना है. ठीक है? तो आप इस problem को matrix form में कैसे लिख सकते हो? आप ये लिख सकते हो. आप लिख सकते हो, x w minus y transpose x w minus y. अब ये कैसे आया? इसके लिए आपको वो पिछला वीडियो देखना पड़ेगा. वहाँ पर मैंने बहुत detail में समझाया है. मैं फिर से नहीं समझा रहा हूँ, because it would take around 10 minutes. कोई point नहीं है. आप पिछला वीडियो देख सकते हो. ठीक है? मैं बस आपको ये बता देता हूँ, कि यहाँ पर y क्या है? सबसे पहले. So y is basically this column. This entire output वाला column. ठीक है? सो ये basically एक matrix होगी, जहाँ पर हमारे सारे output वाले column की values होँगी. total मिला के कितनी values होँगी? m values होँगी. because यहाँ पर m rows है. ठीक है? next, w क्या है? w is again a matrix जहाँ पर w naught, w1, dot, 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 wn. So इस matrix का shape is n cross 1. ठीक है? n cross 1 rows है इसमें. और x क्या है? x is basically this matrix. 1, 1, 1, dot, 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 1, x, 1, 1, x, 1, 2, dot, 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 x, 1, n, x, 2, 1, x, 2, 2, 2, dot, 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 x, 2, n, dot, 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 x, m, 1, x, m, 2, dot, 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 x, m, n. basically आपने सारा का सारा ये values extract कर लिया ये सारी values आपने extract कर लिया और इनके आगे 1 लगा दिया ठीक है ये सब मैंने पिछले session में बताया है आपको so ये वो matrices है ठीक है ये वो matrices है so मतलब अगर मैं n dimensional data के साथ काम कर रहा हूँ तो मैं अपने loss function को इस form में y ये matrix है इसका transpose x w minus y ठीक है ये हो गया normal linear regression के लिए this is for normal linear regression अब मुझे इसके उपर apply करना है ridge regression मतलब मुझे इसमें एक regularization term add करना है और वो regularization term क्या होगा वो regularization term होता है lambda w square और यहाँ पे w क्या है w फिर से ये matrix ही है ठीक है मतलब this मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ this term can be rewritten as lambda w not का square plus lambda w1 का square plus lambda w2 का square dot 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 plus lambda wn का square ये चीज और ये चीज सेम है ठीक है अगर मैं lambda common निकालू तो अंदर आ जाएगा w not का square plus w1 का square plus w2 का square dot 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 wn का square ठीक है अब मैं क्या कर सकता हूँ इस पूरी चीज को ऐसे लिख सकता हूँ सोचके देखो आप बिल्कुल कर सकते हो w transpose क्या होगा w transpose होगा ये चीज w not w1 w2 dot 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 wn अब सोचके देखो इन दोनों के उपर आप dot product apply करोगे तो you will get this thing ठीक है so basically हम हमारे ridge regression वाले loss function को ऐसे लिख सकते हैं यही loss function को आप rewrite कर सकते हो in matrix form and that would be loss is equal to x w minus y transpose x w minus y plus lambda w transpose w ये आपका loss function है ridge regression के लिए for n dimensional data ठीक है अब हमें क्या करना है हमें differentiate करना है इस पूरी चीज को with respect to w मतलब हमें dl by dw निकालना है और यहाँ पे matrix differentiation होगा और उसको equal to 0 करके हमें w matrix का value निकालना है ठीक है यह हम कर चुके है बस एक extra time आगया ये वाला बाकी ये चीज लेकर के हम already काम कर चुके है पहले से ठीक है अब मैं काम कर रहो पहले थोड़ा सा इस पूरे को simplify कर रहो so I'll rewrite it as l is equal to आपको पता है अगर a minus b transpose होता है तो आप इसको लिख सकते हो a transpose minus b transpose ठीक है तो आप y कर रहे हो आप लिख रहे हो x w का transpose minus y का transpose multiplied by x w minus y plus lambda w transpose w ठीक है अब आपको पता है a b का transpose होता है b transpose a transpose going by that logic ये चीज बन जाएगा w transpose x transpose minus y transpose multiplied by x w minus y plus lambda w transpose w ठीक है थोड़ा सा और सेंप्लिफाई कर रहे है cross multiply कर रहे है cross multiply नहीं मतलब expand कर रहे है terms को ये हो जाएगा w transpose x transpose x transpose sorry x w minus w transpose x transpose y minus y transpose x w plus y transpose y plus lambda w transpose w ठीक है अब I guess आपको पता है कि मैंने last video में आगे ये पूरा करके बताये था कि ये जो term है ये दोनो terms ये actually same है ठीक है मैंने ये आपको फिर से last video में बताये था मैं फिर से यापे दुबारा से नहीं बताऊंगा पांच मिनिट और लग जाएंगे आपको वो पिछला video एक बार देखना पड़ेगा ये दोनो terms same है ठीक है और अब हम लोग almost वहाँ पर है जहापे हम differentiation perform करेंगे अब हम लोग बस एक बार last time rewrite करते हैं इस पूरी चीज़को W transpose X transpose X W minus सिंस ये दोनो terms same है मैं ये लिख रहा हूँ 2 times W transpose X transpose Y plus Y transpose Y plus lambda W transpose W ये मेरा finally loss function है और अब मुझे इसको differentiate करना है with respect to the matrix W ठीक है सो मुझे निकालना है DL by DW so clearly you can see सबके उपर अलग-अलग differentiation करना पड़ेगा चारों के उपर ये term already समझ में आ रहा है it will become zero बाकी लोगों का differentiation करने के लिए मैं गाइड आपके सामने रख रहा हूँ सो ये किसी university का PDF sheet है जहांपे matrices को कैसे differentiate किया जाता है उसका formulas दिया हुआ है हम ये formula as guide use करेंगे तो यहां पर अगर आप देखो इस first वाले term में हमेरे पास w transpose w है हमको w के साथ differentiate करना है बट w transpose w है और ये इसको माल लो this is some constant x transpose x तो ये same scenario आप यहां पर देख सकते हो ये वाला कि अगर आपके पास x transpose अगर आपके पास x transpose x है और b एक constant है तो इसका differentiation जब आप करोगे x के साथ तो आपको मिलेगा 2bx मतलब कि आपको बस इतना करना है कि यहां पर आजाएगा यहां पर आजाएगा 2 times b b क्या है x transpose x और w transpose w के बदले क्या आजाएगा आपका w ठीक है आज यह समझ में आ गया यह पहला term आप यह formula देख करके तुरंट खुद से भी कर सकते हो next यहां पर मुझे w transpose के हिसाब से differentiate करना है so you can see अगर आपके पास कुछ ऐसा है x transpose b और उसका differentiation आपको x के साथ करना है तो it is just b इसका मतलब यहां पर आप simply लिख सकते हो 2 x transpose y ठीक है प्लस इस वुड बी 0 प्लस अब है w transpose w का differentiation so you can see यह राइस का differentiation 2 x मतलब यह हो जाएगा 2 lambda w ठीक है और इसको मुझे 0 के बराबर करना है ठीक है so अब हम क्या करेंगे यह सारे 2s हट जाएंगे so it will become x transpose x w प्लस lambda w is equal to x transpose y मैंने उस side ले गया मैं यहां से w अगर मैं निकाल दूँ तो यह बन जाएगा x transpose x प्लस lambda identity matrix क्यूंकि आप directly ऐसे w को नहीं निकाल सकते lambda is a scalar तो यहां पे हमें identity matrix डालना पड़ा और यह मेरा w है is equal to x transpose y और अब अगर मैं इसको थोड़ा सा और इस पूरे term को इस पूरे term को अगर मैं यहां ले जाओ तो यह हो जाएगा w is equal to x transpose x प्लस lambda i का inverse x transpose y and that's it guys this is the solution for ridge regression this is the solution अगर आपको याद होगा अगर आप वीडियो देख रहे होगे साथ में तो वहां पे आया था w is equal to x transpose x का inverse x transpose y यहां पर फिर से यह lambda वाला term आ गया साथ में एक identity matrix है और यह एक identity matrix है जिसका shape होगा n cross 1 comma n cross 1 मतलब अगर आपके पास 3 columns हैं तो यह 4 by 4 का identity matrix होगा ठीक है तो इसके वज़े से क्या हो रहा है इस term के add होने की वज़े से आपके सारे जो coefficients calculate होंगे w naught से लेके w n तक सबका value decrease कर जाता है जितना आप lambda बढ़ाते जाओगे उतना आपका value decrease करता जाएगा ठीक है so this is the formulation एक बार I would recommend पिछला वाला वीडियो देखो जिसका link मैंने description में दे रखा है और खुझ से एक बार इसको pen paper पे derive करने का try करो matrix differentiation है I will also share this link यह as a guide यूज करो या फिर थोड़ा सा और time invest करके matrices का differentiation कैसे होता है वो सीख जाओ तो और better रहेगा but yeah right now this is the thing और इसी को हम अब code करेंगे using python so चलो guys अब हम लोग code करते हैं जो हमने भी mathematically derive किया so हमें एक data set चाहिए था जिसमें एक से जादा input columns हो तो मैंने यह load diabetes वाला data set फिर से use किया यह हम कई बार use कर चुके है xy extract किया train test split किया और यहाँ पे इस line में मैंने ridge वाले class को import किया psychic learn का और यहाँ पर मैंने alpha is equal to 0.1 रखा lambda का value 0.1 रखा और solver is equal to actual s की जो भी है मतलब अगर आप इस class में जाओ तो यहाँ पर आपको solver मिलता है so solver में अलग-अलग values है svd, sholesky, lsqr, sag, saga so internally this class can do ordinary least square या फिर gradient descent भी apply कर सकता है तो मैं sholesky use कर रहा हूँ जो internally वही exact function use करेगा जो हम use कर रहे है so solver यह select कर लिया मैंने और मैंने fit किया अपने data के उपर और फिर मैंने vibrate calculate करके जब r2 score निकाला तो 0.46 के around आ रहा था ठीक है अगर मैं coefficients और intercept प्रिंट करो तो these are the coefficients and intercept ठीक है अब मुझे का करना है मुझे अपना एक class बनाना है जिससे मुझे यह same answer दिखाई दे ठीक है so let's create that class class का नाम होगा मेरा reg will create a constructor constructor को एक चीज मिलेगी alpha का value जो की initially 0.1 है और यहाँ पे हम लोग कुछ चीज़े बना रहे हैं जैसे की alpha will be equal to जो भी alpha का value है self.coefficient initially none है self.intercept initially none है then we have fit method जहाँ पे आपको self मिलेगा x train and y train मिलेगा आप कुछ करोगे और हमारे पास होगा predict self x train y train क्या कर रहो है my bad it should be x test और आप return कर दोगे कुछ फिलाल यहाँ पे पास लिख देते हैं ठीक है तो यह मेरा skeleton code है अब देखो गाई बहुत simple है हमें क्या करना है हमें सबसे पहले see हमें यह code लिखना है basically W को calculate करने के लिए ठीक है तो मैं क्या कर रहा हूँ सबसे पहले यह x वाला matrix बना रहा हूँ x वाला matrix क्या होगा आपका पूरा जो x train वाला matrix है जो आपका पूरा x train वाला matrix है उसके शुरू में वस आपको 1 लगाना है ठीक है इंसर्ट x train के उपर अप्लाई करना है 0th position पे 1 डालना है axis शुद बी 1 and you can see हर रो में पहला वाला जो number है वो 1 हो जा रहा है सो हम यह code को copy करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे कि x train is now equal to this ठीक है x train बन गया अब हमें क्या करना है हमारे पास y already है y is y train हमें बस यह i calculate करना है i मैंने आपको बताया था i क्या होगा i will be an identity matrix जिसका shape क्या होगा n cross 1 n cross 1 ठीक है n क्या है यहाँ पे number of columns तो मैं लिखूंगा i capital i is equal to np.identity identity और यहाँ पे आप पास कर दोगे x train dot shape का 1 number of columns जितने है ठीक है और अब आपको calculate करना है result result will be equal to np.linear algebra.inverse और आपको inverse calculate करना है इस अंदर वाली चीज़ का तो पहले आप निकालोगे np.x train dot transpose पहले आप यह x transpose x निकालोगे by writing this code फिर आप इसमें add कर दोगे lambda i you would write self dot alpha multiplied by i और जो भी result आएगा उसको आप dot product करोगे x transpose के साथ तो you would write x train dot transport और जो भी result आएगा उसको फिर से dot product करोगे y train के साथ और यह आपको आपका w matrix दे देगा अब आपको उसके अंदर से सारे coefficients extract करने है और intercept का term extract करना है आपको पता है कि जो पहला term होगा जो पहला term होगा result के अंदर वही आपका intercept होगा और जो आपका बाकी का terms होगे वो आपके coefficients होगे so you would write result में 1 onwards ठीक है and that's it guys that's it यही code है हमारा ठीक है और अब अगर मैं इसको run करूँ यहाँ पे भी मैं code लिख देता हूँ return हमें करना है np.xtest को with self.coefficient और जो भी answer है उसमें हमें add कर देना है intercept intercept underscore that's my class that is my class अब मैं क्या करूँगा मैं आ जाओंगा and I will create a regressor object of my class मेरा reg यहाँ पे alpass alpha को भी मैं 0.1 ही छोड़ दे रहा हूँ मैंने उपर भी कितना रखा था 0.1 ही रखा था तो 0.1 छोड़ देते हैं और reg.fit करते हैं x train and y train ठीक है फिर हम लोग calculate करते हैं y pret this will be equal to reg.predict x test let's print the r2 score y test comma y print let's print these two terms also so तीनों चीज़े साथ में print हो जाएंगे let's run this and you can see 0.46 आ रहा है 0.46 930 0.46 920 930 के बदले 920 आ रहा है और यहां पर 150.89 आ रहा है यहां पर 150.84 आ रहा है यहां पर 44.0 minus 241 452 है और यहां पर almost same है बस कुछ जगों पर आपको difference दिखाई देगा जैसे कि I will show you जैसे कि यहां पर देखो यह term है minus 164 और यह term है minus 165 so मेरे दिमाग में एक question आये कि यह difference क्यों आ रहा है difference आना नहीं चाहिए अगर हम दोनों मतलब उनका class और हमारा class same formula यूज कर रहा है तो difference आना नहीं चाहिए so थोड़ा मैंने research किया तो मेरे को पता चला कि apparently what they are doing is कि वो लोग इस identity matrix में यह जो identity matrix है जो कि ऐसा दिखाई देगा 1, 0, 0 अगर यह 3 by 3 होगा तो यह लोग इसका पहला वाला term को 0 कर दे रहे है ठीक है और वो इसलिए कर रहे है क्योंकि वो intercept के उपर यह logic intercept वाले coefficient के उपर as in w0 के उपर वो logic apply नहीं करना चाहते तो same काम जब मैंने किया let me show you मैंने क्या किया मैंने लिखा i का 0 का 0 is equal to 0 मैंने यह code लिखा और अब जब मैं दोबारा run कर रहा है इस code को I am getting the exact same answer exact same answer मतलब जो इनका है 44.020 150.890 see अब side by side compare करोगे एकदम same answer आ रहा है minus 164.98 minus 164.98 ठीक है so apparently वो लोग same formula यूज़ कर रहे है बस एक चीज़ चेंज कर रहे है और वो यह है and honestly मेरे को अभी दर clear answer नहीं मिल पाया इसका actually time नहीं मिला I was very sure कि जो मैं कर रहा हूँ सही है but मेरे को जब answer में difference दिखाई दिया तो फिर मुझे लगागी कुछ घड़वड है तो research करने पर तो मुझे समझ में आगया कि solution यह है but ऐसा solution क्यों है यह मुझे figure करने में थोड़ा अभी time लगेगा तो अगर आपको पदा चलता है इसका reason क्या है तो आप comments में लिख देना ठीक है especially अगर आपके पास छोटा data set है बड़ा data set है तो यह वाला चीज problem करेगा जो problem वहाँ पे था problem क्या था time complexity का बहुत बड़े data set में time complexity बहुत बढ़ जाता है n cube के order का हो जाता है तो फिर solution क्या है आप gradient descent apply करते हो तो अब हम लोग next video में क्या करेंगे हम लोग gradient descent कैसे apply किया जाता है reg regression में वो सीखेंगे so that's it thanks for watching bye